बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में आज दिनांक 9 जुलाई 2023 को लेकर के अब सिर्फ चार दिन का समय शेष रह चुका है। आवेदन की अंतिम तिथि 12 जुलाई 2023 है। दिनांक 8 जुलाई के शाम 6 बजे तक कुल कितने आवेदन हो चुके हैं, इसके रिगार्डिंग बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो किस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप आवेदन करना है, इसका डायरेक्ट डेडिकेटेड वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो इस वीडियो के बाद आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। कुल रजिस्ट्रेशन की संख्या की अगर बात करें तो तीन लाख छाछठ हज़ार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन की संख्या है। और अगर कुल आवेदन की संख्या की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल आवेदन जो अभी तक हुए हैं वो है दो लाख छियालीस हज़ार। एक बार जल्दी से पूरे आर्टिकल को पढ़ लेते हैं। देखिए, दो दिन तक सर्वर डाउन रहने के बाद शनिवार की सुबह से ही फिर से शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया सामान्य रूप से शुरू हो गई है। ये सिर्फ कागजी रूप पर शुरू हुई है। जमीनी हकीकत देखेंगे तो अभ्यर्थी के ओटीपी तक नहीं आ रहे हैं अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करने के लिए। जब तक आपका ओटीपी से वेरीफाई नहीं होगा तब तक आपका फॉर्म आगे प्रोसीड होगा ही नहीं। इसके अलावा समय-समय पर जो विभिन्न प्रकार के फील्ड्स खुलने चाहिए डेटा को फिल करने के लिए, वो फील्ड्स सही से नहीं ओपन हो पा रहे हैं। तो ये सब बहुत सारी दिक्कतें हैं जो कि आयोग अब कह रहा है कि वेबसाइट ठीक से रन कर रही है, लेकिन अभी भी वेबसाइट प्रॉपर तरीके से रन नहीं कर रही है। ओटीपी में बहुत सारी दिक्कतें हैं, अभ्यर्थियों के पैसे कट जा रहे हैं, फॉर्म कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। ऐसी बहुत सारी दिक्कतें हैं जिसको आयोग कह रहा है कि अब कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन पूरी तरीके से अभी भी दिक्कत खत्म नहीं हुई है। ठीक है, जल्दी से देख लेते हैं। सामान्य रूप से शुरू हो गई है, ये आयोग का कहना है। बीपीएससी के सचिव ने बताया कि सुबह तीन बजे से ही सर्वर दुरुस्त हो चुका था और यह सामान्य रूप से खुलने लगा था। शाम छः बजे तक तीन लाख छाछठ हजार अभ्यर्थी ने रजिस्ट्रेशन किया था। इनमें फॉर्म भरने की प्रक्रिया पूरी करने के बाद आवेदन शुल्क का भुगतान दो लाख छियालीस हजार अभ्यर्थियों ने अंतिम रूप से अपना फॉर्म सबमिट किया था। इसी बीच बीपीएससी के अध्यक्ष द्वारा सर्वर के डाउन रहने से छात्रों के समय के नुकसान की भरपाई के आश्वासन की वजह से आवेदन की तिथि बढ़ने की संभावना बढ़ने बनने लगी है। तो ये देख सकते हैं, ये 9 जुलाई 2023 यानी आज ही का ये आर्टिकल है और इसके हिसाब से अभी आवेदन की संख्या दो लाख छियालीस हज़ार यानी कि ढाई लाख भी नहीं पहुंची है। अब आवेदन आज की तिथि को लेकर के चार दिन के लिए शेष रह गया है। तो पूरी सीटों के सापेक्ष अगर आप देखें तो बहुत कम एक तरीके से आवेदन आए हुए हैं, क्योंकि जहां एक लाख सत्तर हज़ार पद हैं वहां पर सिर्फ ढाई लाख से भी कम आवेदन होना बहुत आश्चर्यजनक बात है, वो भी तब जब बिहार के बाहर के भी अभ्यर्थियों को पूरी तरीके से अलाउ कर दिया गया है। तो कंपटीशन तो बिल्कुल जीरो रहने वाला है इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में, और कंपटीशन जो भी थोड़ा बहुत रहेगा वो प्राइमरी के लिए रहेगा। आप माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में देखेंगे तो वहाँ तो ना के बराबर कंपटीशन है। अगर आप केवल परीक्षा क्वालिफाई भी कर लेते हैं तो भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आपका हंड्रेड परसेंट चयन सुनिश्चित हो जाएगा, क्योंकि जितने पद हैं उससे भी कम आवेदन, बहुत कम संख्या में आवेदन आए हुए हैं। तो ये हालत है बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के लिए। और कहीं ना कहीं आयोग की पूरी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो कम से कम एटलीस्ट अब जो चार दिन शेष बचे हैं, उसमें तो कम से कम सर्वर को ठीक करे। लेकिन अभी भी ओटीपी की समस्या बनी हुई है, अभी भी पेमेंट कट जा रहा है, आवेदन कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं, ये सभी समस्याएँ अभी भी बनी हुई हुई है जिसको बीपीएससी नकार रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारियों से वो भागने की कोशिश कर रहा है। आप तीन दिन, चार दिन, एक हफ़्ता तिथि तो बढ़ा देंगे, लेकिन अभ्यर्थियों का जो बेवजह समय जा रहा है और बेवजह अभ्यर्थी दिन भर बेचारे फंसे हुए हैं आवेदन कंप्लीट करने के सेंस में, कई लोगों का दो दो तीन तीन बार आवेदन करते दौरान फीस कट जा रहा है, फीस रिफंड होने के लिए आपने साफ शब्दों में हाथ खड़े कर दी हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि अगर इस प्रकार के कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ये आयोग की जिम्मेदारी नहीं होगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये बातें लिखी गई हैं, तो इस सब की जिम्मेदारी लेगा कौन? आपकी सर्वर की वजह से ये सभी अभ्यर्थियों को परेशानी का सामना करना पड़ा है, तो निश्चित तौर पर इसकी जवाबदेही होनी चाहिए। फीस पेमेंट वाला एक तो फीस बहुत ज़्यादा है, साढ़े सात सौ रुपया, ऊपर से कई अभ्यर्थियों के दो दो तीन तीन बार पेमेंट कर चुके हैं, तो इन सब की जिम्मेदारी एटलीस्ट लेनी चाहिए। अगर जिम्मेदारी नहीं ले रहे हैं तो कम से कम सर्वर को ठीक कराइए, वो तो आपके हाथ में है। लेकिन कहीं ना कहीं सिर्फ पेपरबाजी हो रही है कि हाँ सर्वर ठीक हो चुका है, लेकिन ऐसा कोई भी अभी ज़मीनी धरातल पर अभी भी समस्याएं बनी हुई हैं इस वेबसाइट में, ठीक है। और यही कारण है जिसकी वजह से आवेदन की संख्या में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को नहीं मिल रहा है। चार दिन समय शेष रहने के बाद अगर ढाई लाख भी आवेदन कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं, जबकि पूरे देश भर के अभ्यर्थी को पात्र मान लिया गया है, तो निश्चित तौर पर यह बहुत कम कंपटीशन कहा जाएगा। आपको क्या कुछ लगता है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।